नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि JioSaavn एप्लीकेशन अपने मोबाइल में लॉगिन नहीं हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि JioSaavn एप्लीकेशन अपने मोबाइल में लॉगिन नहीं हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन बार को ओपन करना है। नोटिफिकेशन बार को ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आपको चेक करना है कि अपने मोबाइल का डेटा बरोबर चल रहा है कि नहीं चल रहा। अगर अपने मोबाइल का डेटा बरोबर नहीं चल रहा है तो गाइस यहाँ पर आपको एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करना है। एरोप्लेन मोड को ऑन ऑफ करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल का डेटा बरोबर चलने लग जाएगा। अपने मोबाइल का डेटा बरोबर चलने के बाद भी गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर JioSaavn एप्लीकेशन अपने मोबाइल में लॉगिन नहीं हो रही है। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको JioSaavn एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है और गाइस यहाँ पर आपको ऐप परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्टोरेज की परमिशन को अलाउ करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप सबकी परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको क्लियर डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको क्लियर ऑल डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर ऑल डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर JioSaavn एप्लीकेशन का ऑल डेटा क्लियर हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप JioSaavn एप्लीकेशन का ऑल डेटा क्लियर करने के बाद JioSaavn एप्लीकेशन अपने मोबाइल में लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आपको JioSaavn एप्लीकेशन को ओपन करना है। JioSaavn एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर JioSaavn एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन हो रही है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर को टाइप करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर को टाइप करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर को टाइप कर लिया। मोबाइल नंबर को टाइप करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएंगे, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट हो जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो चुके हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप इजी तरीके से JioSaavn एप्लीकेशन को लॉगिन कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर JioSaavn एप्लीकेशन लॉगिन हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना।